तो friends welcome back to my youtube channel Mr. Civil Engineer Guru आप सभी friends का स्वागत है मेरे youtube channel पे friends live at architecture का नया tutorial लाया हूँ इस tutorial में हम discuss करेंगे कि बैलकोनी हम कहीं से provide करते हैं ठीक है friends कि हम यहाँ पे बैलकोनी कहीं से डालेंगे ठीक है friends previous tutorial में हमने discuss किया था about roof gutter ठीक है friends and roof fascia अगर आपने हमारा previous tutorial नहीं देखा है please and please हमारा previous tutorial देखें ताकि आप कुछ चीज़ें stepwise आपको समझ आए ठीक है friends आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि मैंने आपको पहले रूप के बारे में सिकाए अगर आप directly gutter का tutorial देखेंगा आपको कुछ समझ नहीं आएगा इसलिए आप पहले gutter का tutorial देखें ठीक है friends उसके बाद balcony का देखें या पहले देखें आप roof का उसके बाद gutter का देखें ठीक है आपको चीज़े अच्छे से समझ आएगी तो इस वीडियो की start करने से पर एक favor करना अगर आप हमारे youtube चैनल नहीं है तो please हमारे चैनल को subscribe करके बिल आइकन को प्रस करना ताकि आने वाली वीडियो की notification आपको time पे मिलते रहे और आप time पे वीडियो देखते रहे हैं start करते हैं इस वीडियो को आप देख रहे है Mr. Civil Engineer गुरू चलो करते हैं इस वीडियो को शुरू ठीक है friends हमें यहां यहां पे बैलकोनी प्रोइड करेंगे ठीक है 이제 यहां से लेकर डोर के यहां तक ठीक है friends तो हम मेरा यह bedroom है bedroom है bedroom ने मैंने यह अच्ए टॉर 코ओ प्रोइड की है ताके मैं बहार से यहां से बैलकोनी में आ सको तो बैलकोनी हमें कहीं से हम बैलकोनी बनाएंगे उसके लिए सबसे पहरे हमारा जो सिलेब है हमें यहां पर क्लिक करना है ठीक है फ्रेंस उसके बाद हम लेवल वन पर जाएंगे यहां से लेवल ONE पर जाने के बाद यहां परzeit इडिन बौंडर funky। बॉंडर को शेती हां दिजम है उसके बाद फि existing number maximum, 4 Leinee बाद जो लाइन दिफाल है दिंग शेती है ठीज़ है ठीजों जARS बढ़ने के लित्त, इस पहां जाँ 5 बाहर कि दे यहां पर क्लिक लेल कर सरे खड़ villagers से यहां से इस डूर के यहां तक इस वाल के सेंटर तक बालकोनी बनाना चाहता हूँ तो मुझे क्या करना है मुझे इसको यहां से सिपलिट करना है उसके लिए हम जाएंगे यहां पर सिपलिट element तो मैं यहां पर क्या करूंगा है को सिपलिट करूंगा इसके Walgap Center थो फेंट स्थेयग है ठ शुब हुग है कि मैं सिपलिट करूंगा सेपलीट हो गया से दो बाध इसको select करने के यहां से delete कर सकता हूं ठीकिस उसके बाध जब मैं यहां से finish करूंगा तो यहां पर यह बोर रहा है वारिंग शो कर रहा है लिमिट, स्वरी, lines must be in closed loop यह जो line है, यह closed loop नहीं है यह open है, टेके फ्रेंड्स तो हमें क्या करना है हमें यहां से, हम क्या करेंगे हम इसको यहां से close कर देंगे उसके लिए हम जाएंगे boundary line पर यहां से line को pick करेंगे यहां से हम pick करेंगे, यहां तक उसके बाद हम यहां पर इसको close कर देंगे लेकिन हमारे पस यहां पर extra extend है तो हम क्या करेंगे इसको trim extend से हम इसको cut कर देंगे ठीके फ्रेंड्स, cut हो गया रेलिंग प्रोवाइड करने के लिए फिर से हमें क्या करना है हमें लेवल वन पर जाने के बाद हम क्या करेंगे यहां पर आएंगे यहां पर हमारा रेलिंग ठीक है इस रेलिंग पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद हमें रेलिंग प्रोवाइड करेंगे ठीक है तो रेलिं 3 inch 3 inch करके यहां से पिकापो सेलेक्ट करूंगी । तरह फिन। टीन त्र आफिडृ है , उसके बाद हमें क्या काम करना है यहां से यहां आगे तक किसा दीन हो गया है किसे टून कर से यहां हमें हमें यहां तक ही डालना है तो हम इसको split करेंगे, यहाँ पर जाएंगे separate element, यहाँ पर दिहां से हम इसको split करेंगे, दो बार escape करके command से बाहर आएंगे, इसको select करने के बार delete करेंगे, ठेक है friends, तो हमारा यह काम हो चुका है, उसके लिएगे हम यहाँ finish करेंगे, finish करने के बाद यहां पर 3D पे जाएंगे तो हमारा railing लग चुका है ठीक है फ्रेंस तो हम उसके बाद इस railing के different आप यहां पर click करेंगे click करने के बाद railing पे जाएंगे आपके पस यहां पर rectangular railing है यहां पर आप ग्लास पेंदल लगें तो आपकी मर्जी जहीं से आप रेलिंग लगाना चाहता है जिस टाइब का भी आप यहां से इसको सेलेक्ट करके यहां से आप चूज कर सकते हैं तो यह हमारा रेलिंग लग चुका है और हमारा बैलको लगोंगा तो यह हमारा थएल कुछ समझना अए अए प्लिज कोमेंट करके बता देना मैं कोशिश करूंगा आपको समझाने की ठीक है फ्रेंड सम्हारे वीडियो को देखने के लिए आपका वहत बहूँत थैक्यू थेखने बहूत थैंक यो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई